यहाँ हम पाँच साल से रह रहे हैं, ढाई साल ढाई साल हो गए जब से नाला बना हुआ है, वो बीच में बना के छोड़ दिया गया, तब से हम लोग पानी से गुजर रहे हैं।
अब यहाँ उसकी वजह से जब से नाला अधूरा छोड़ दिया गया तब हम लोग तो पानी से ही गुजर रहे हैं।
बत्ती भी उतर सकती है, खंभा की पॉल है भाई, पानी में पड़ा हुआ है।
हाँ, सब जगह शिकायत कर चुके हैं, कोई सुनवाई नहीं होती।
बहुत समस्या है सर यहाँ पे।
अच्छा, क्योंकि लगातार Swach Bharat की बात होती है, Lucknow को स्मार्ट सिटी बताया जाता है।
स्मार्ट सिटी क्या सर, वहाँ तक उस रोड तक पानी भरा था, अभी आज भी भरा हुआ है। आप देखो चल के वहाँ पे कोई यहाँ देखने नहीं आता, कई जगह शिकायत की गई तब भी नहीं।
हम तस्वीर आपको दिखा रहे हैं राजधानी Lucknow के जो विधानसभा क्षेत्र है वो Lucknow पश्चिम है और अगर जोन की बात करें तो नगर निगम का जोन छः है। तस्वीर देखिए, हमारे चारों तरफ आपको जल ही जल नज़र आ रहा है। अभी एक ही दो दिन बरसात हुई है और चारों तरफ पानी ही पानी है। ये देखिए तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं राजधानी Lucknow के जोन छः से। आप ये तस्वीरें देखिए कि चारों तरफ पानी ही पानी, जलकुंभी और उसके बाद बीच में जो मकान बने हुए हैं वहाँ से लोग किस तरीके से गुज़र रहे हैं। ये आ, पानी है जो आ, गंदा पानी है, बदबूदार पानी है, मगर लोगों की मजबूरी है कि उनके आ, मकान बने हुए हैं, उनको गुजरना है। हम सामने तस्वीर आपको दिखा रहे हैं कि एक बुज़ुर्ग शख्स, एक महिला है और अपने हाथ में बच्चे को लेकर वो आ रही हैं इस पानी से गुजरते हुए। अंदाज़ा लगाइए कि जब अभी सही से मानसून भी नहीं आया है और इस तरीके की तस्वीरें राजधानी Lucknow से निकलकर अभी से आने लगी हैं, तो जब पूरी तरीके से बरसात होगी तो क्या यहाँ का हाल होता होगा, आ, कैसे लोग मरीज़ों को अस्पतालों तक पहुँचाते होंगे, बच्चे स्कूल कैसे जाते होंगे, ज़रूरत के सामान कैसे आते होंगे। ये तमाम सवाल हैं जो ये लोग इन इनका डेली सामना करते हैं। जो लोग इधर से निकल के आ रहे हैं हम उनसे बात करने की कोशिश करेंगे और जानेंगे आखिर ये स्थिति कब से है। आ, मैडम आ रही है, थोड़ा सा बाहर निकल आए क्योंकि अंदर। मैम क्या नाम है आपका?
चित्रा देवी।
अच्छा, आ, अभी आप ये गंदे पानी से जो पूरा भरा हुआ है यहाँ से गुजरते हुए आ रही थी, ये मकान आपका है?
जी।
अच्छा, कब से रह रही हैं आप?
यहाँ हम पाँच साल से रह रहे हैं, ढाई साल ढाई साल हो गए जब से नाला बना हुआ है, वो बीच में बना के छोड़ दिया गया, तब से हम लोग पानी से गुजर रहे हैं।
हाँ, अच्छा।
तब से हम पानी से गुजर रहे हैं।
अच्छा मैम, कैसे इतनी मुश्किल का सामना करके आना जाना, क्योंकि अभी
अब क्या करें भैया, अगर ना आए तो क्या करें, अब छोटे छोटे बच्चे हैं, दूध और सामान सब लाना पड़ता है दुकान में, आसपास में दुकान भी नहीं है जो कहो आसपास में कहीं खरीद लें, मजबूरी में जाना पड़ रहा है पानी में निकल निकल के।
हाँ। हाँ।
बच्चों इतनी से सब बीमार हो गए मारे दाना उना से, सब गंदे पानी से।
हाँ मैम, अभी तो बरसात शुरू भी नहीं हुई है, इतनी बुरी हालत है, तो बारिश में क्या होता होगा?
बारिश में घर में पानी भर जाता है, गिरने का मकान भी डर है। बताओ ढाई साल से बराबर मकान पानी पी रहा है, बत्ती भी उतर सकती है, खंभा की पॉल है भाई, पानी में पड़ा हुआ है, कभी भी गिर सकता है, तो हम लोग तो मर जाएंगे उसके अंदर, जो इसकी कोई सुनवाई कार्रवाई नहीं होगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसके लिए आपने विधायक, सभासद के पास और लोगों जो जिम्मेदार हैं उनके पास गई?
सभासद के पास हमने गए थे, खूब कहा तो वो कह रहे कि ठीक है मैं मलबा डलवाऊंगी, फिर देखने को नहीं आते हैं।
हाँ हाँ। हाँ।
अब लाइट उट सब बताओ बिगड़ी हुई है मरकरी, और जो कहते हैं तो वो भी नहीं आते, कहते हैं पानी में कैसे बना, बताओ अंधेरे में हम कीड़ा मकोड़ा सब आते हैं, कैसे हम रह रहे हैं भगवान ही जानता है कैसे रहे।
हाँ हाँ। हम्म।
अंत कहूँ जगह भी नहीं है, गरीब हम लोग जो कहो कमरा कहीं लेके रहे, पानी में मर रहे, ऐसे निकल रहे हैं, सब कीड़ा मकोड़ा सब घर में घुस रहे हैं।
तकलीफ़ आप इनकी महसूस कीजिए, किस किस तकलीफ़ से लोग गुजर रहे हैं। सर भी हैं, उनसे बात करेंगे। सर थोड़ा सा आगे आ जाइए आप, क्योंकि उधर पहले ही से इतना पानी और गंदगी। आपका कौन सा मकान है?
हमारे सामने वाला।
ये सामने वाला मकान है और चारों तरफ आपके ये जलकुंभी है, पानी है, तो कैसे फिर रहते हैं?
अब क्या करें, मजबूरी है। लिखा भी गया नगर निगम को, गए भी, मंगल दिवस में भी मिले, लेकिन यहाँ कोई सुनवाई नहीं।
हम्म। हाँ। हाँ।
और नगर आयुक्त से अभी अभी मिला गया तो उनको चिट्ठी दी गई, तो तुरंत एक चिट्ठी दे दिया कि वहाँ ये प्रस्तावित नहीं है ये नगर निगम द्वारा कॉलोनी, और इसको जो बेचा है वो बनाए।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो अब समय समय से धन की उपलब्धता के अनुसार समय समय से बनता है।
हाँ।
और क्या बनता है समय समय से?
हाँ।
अरे भाई यहाँ का नाला आगे बढ़ाओ, ये तो बहुत दूर का पानी, ये नाला है और ये पुलिया।
मुख्य समस्या क्या है यहाँ की?
भल समस्या है नाला, और दूसरा है पुलिया, पुलिया सब लोग बंद कर दिया।
हाँ। नाला कौन सा जो उधर है?
हाँ, ये जो हाथ नगर होते हुए आया है, अधूरा छोड़ दिया गया यहाँ बस्ती के अंदर,
दस गांवन का पानी है, सब गंदा पानी आ रहा।
हाँ।
इसको आगे बढ़ा दिया जाए, रोड के किनारे ले जाके अपना नदी में गिराएं, जहाँ जैसे ठीक समझे वहाँ ले जाएं।
हाँ। हाँ।
अब यहाँ उसकी वजह से जब से नाला अधूरा छोड़ दिया गया तब हम लोग तो पानी से ही गुजर रहे हैं और कोई सुनने वाला ही नहीं है।
ढाई साल से हम लोग घुट रहे हैं,
पर बारिश में तो बहुत बुरा हाल होता होगा।
बारिश में घरों में घुस जाता है, निकलता ही नहीं पानी।
घर में घुस जाता है पानी, कीड़ा मकोड़ा सब होते हैं।
अब की तो और घुस जाएगा, वो पुलिया बंद कर दिया है।
हम लोग बताओ तख्तन पे चढ़ चढ़ के बैठते हैं, खाना ना पानी कुछ नहीं यहाँ मिलता।
हम्म। क्या कह रही है मैडम, फिर से बताएं ज़रा।
हम लोग तखत पे चढ़ चढ़ के बैठते हैं जब बारिश होती है, घर में सब पानी घुस जाता है, जो गल्ला पानी होता है वो भी सब बूढ़ जाता है, खराब हो जाता है, भूखे न मरते हैं।
हाँ।
दस दस दिन चले पानी नहीं निकलता है मकान का, फिर बाद का मकान से सब उलझते हैं पानी, तब फिर पानी में जाते हैं तब,
हम्म। मैम लख Lucknow को स्मार्ट सिटी बनाया जा रहा है, Swach Bharat अभियान चल रहा है।
तो यही तो Lucknow की स्मार्ट सिटी है।
और फिर बाद में हम लोग कहते हैं हाउस टैक्स भी देते हैं, हर साल हाउस टैक्स भी भरते हैं, बत्ती का बिल भी हर महीने में देते हैं, खाना भला ना एक टाइम का है, बाकी ये चीज़ें हम नहीं रोकते हैं सरकारी काम, तब भी पता नहीं क्या है जो हम लोगन के लिए कहते हैं कोई कुछ सुनवाई नहीं हो रही।
हाँ। हम्म। हाँ। हम्म हम्म।
अब कहते अब यहाँ रहते हैं, अब क्या करें, जो कहते कहाँ चले जाएं जो ना रहें, मजबूरी हम लोगन के आगे।
हम्म। हाँ। हम्म।
अब कहीं जगह भी नहीं है, अत्ता कहते का पैसे वाले नहीं है जो हम कहीं जाके अंत बना लें या किराए से रह लें, तो उसी पानी में रहते हैं, चौबीस घंटा रहते हैं।
हम्म।
अब क्या करें, कीड़ा मकोड़ा सब आते हैं।
साफ तौर पे तस्वीर में हम एक बार फिर से आपको दिखा रहे हैं, मैडम इनसे भी बात कर लेते हैं। मैम, जो तस्वीर नज़र आ रही है, थोड़ा सा इधर ही आए, कि ये देखिए चारों तरफ जल भराव है, आप लोग बार बार नगर निगम भी जा रही हैं, सुनवाई नहीं हो रही है, तो किस तरीके से नगर निगम क्या कह रहा है, क्यों नहीं ये सुनवाई हो रही है?
बोलिए जो बता रहे हुआ।
हाँ सर, हम समझ सकते हैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा दिक्कतें हैं। बच्चों को स्कूल जाने में सबसे ज़्यादा दिक्कत है क्योंकि वो उम्र में बहुत छोटे होते हैं, तो वो ऐसी कंडीशन से नहीं जा सकते हैं। अगर हम वैन भी लगवाते हैं तो वैन भी आने के लिए यहाँ कोई रास्ता अवेलेबल नहीं है।
और मुख्यमंत्री जी से विनम्र निवेदन है कि स्मार्ट सिटी और खूबसूरत Lucknow बनाने में प्लीज़ हमारा जल्दी से जल्दी सहयोग करें और यहाँ का नाला पूरा कराएं।
तो ये राजधानी Lucknow के जोन छः की हम आपको तस्वीर दिखा रहे हैं कि ये जो सड़क के किनारे जो बुनियाद है, लोग इससे गुजरते हैं और ये बुनियाद इस तरीके से है कुछ, ये पूरी तरीके से आप देख सकते हैं कि सड़क जो है ये चलने के काबिल नहीं है, लोगों को चलने के लिए इस बुनियाद का सहारा लेना पड़ता है। और इस अंदाज़ा लगाइए कि इस बुनियाद से छोटे बच्चे, बीमार और जो महिलाएं हैं वो कैसे गुजरती होंगी। तो राजधानी Lucknow जो स्मार्ट सिटी है, राजधानी Lucknow जो कि Swach Bharat अभियान लगातार यहाँ पे चलाया जाता है, मेयर, नगर आयुक्त, नगर विकास मंत्री बार बार कहते हैं कि Lucknow के जैसा सुंदर शहर कहीं नहीं है। ऐसे में आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि लोग किस तरीके से यहाँ से गुजरते हैं। तस्वीर देखिए, सामने महिला जो हैं ये अब अपने ज़रूरत के तहत उनको जाना है उस तरफ, तो ये इस तरीके से गुजरेंगी हाथ में बच्चे को लेकर। अब इस कीचड़ में अगर इनका पैर फिसलेगा तो ये भी ज़ख्मी होंगी, इनका बच्चा भी चोट खाएगा। तो अब इसका जो मुख्य कारण है, जो एक नाला है, वो तस्वीर हम आप आगे आपको दिखाएंगे कि उनका नाला कहाँ से शुरू होता है और उसकी वजह से यहाँ पे सैकड़ों लोगों को कितनी परेशानियाँ होती हैं। चारों तरफ हम आपको तस्वीर दिखा रहे हैं कि ये पूरा जलकुंभी ही जलकुंभी नज़र आ रहा है, गंदा पानी है, जल भराव है। तस्वीर को देख के आप महसूस कर रहे होंगे कि शायद किसी तालाब के बीच में आके ये लोग बस गए, मगर तालाब के बीच में नहीं, ये उत्तर प्रदेश की राजधानी Lucknow और राजधानी Lucknow का जोन छः है और पश्चिम विधानसभा है।
जब आए थे यहाँ बिल्कुल साफ सुथरा था।
ये वही पश्चिम विधानसभा है जहां से समाजवादी पार्टी के विधायक अरमान खान यहां मौजूदा समय में विधायक हैं। तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, ये जो आप सामने देख रहे हैं ये नाला है। ये नाला जो क्षेत्रीय लोगों का कहना है कई गांव से पानी जो इस नाले से होके गुजरता है और आगे जाके फिर इसका कोई संसाधन नहीं है कि इस पानी को बाहर निकाला जा सके। शायद यही मुख्य कारण है कि पूरे क्षेत्र में जल भराव है। क्षेत्रीय लोग हैं, कुछ उनसे बात कर लेते हैं। सर, ये जो नाला दिख रहा है उसके बाद फिर चारों तरफ पानी पानी है, ये क्या मामला है?
जी जी, ये गांव से पानी आता है इधर, चार पांच गांव से, बरावन कला वगैरह से। आगे जाने की इसकी कहीं रास्ता नहीं है, तो जब आगे रास्ता नहीं तो इतने बीच में भरेगा जी।
हाँ हाँ
और ये जब थोड़ा पानी बरसता तो हम लोगों को दिक्कत हो जाती है निकलने की।
हाँ।
जी, रास्ता वो भी बंद हो गया है।
जो, आ, इस समस्या को लेकर आपके जो जो भी जिम्मेदार हैं, जैसे विधायक हैं, सभासद हैं या नगर निगम नगर आयुक्त से बात हुई?
जी हाँ, सब जगह शिकायत कर चुके हैं, कोई सुनवाई नहीं होती।
कोई सुनवाई नहीं हो रही कहीं।
जी, आज तीन आज तीन साल से शिकायत कर रहे हैं।
वोट लेने आते हैं उसके बाद कभी आते हैं?
वोट लेने पहले शुरू में आए तो फिर नहीं आता कोई भी।
सर, अभी तो मानसून शुरू नहीं हुआ, एक ही आध बार बारिश हुई है, अभी जब ज़्यादा और बारिश होगी तब क्या हाल होगा यहाँ का?
अरे सब घर भर जाते हैं, बिल्कुल पानी भर जाए, निकलने की समस्या, पढ़ाई बच्चों को जाने की समस्या, हैजा फैल रहा है, बीमारियां फैल रही हैं, इतना यहाँ
हाँ
पानी भर जाता हम लोग घुटनों से पानी हो जाता जब निकलते।
जितने लोग रहते हैं इतने घुटना पानी हो जाता है, बच्चे स्कूल नहीं जा पाते हैं। ऐसी ऐसी बीमारियाँ फैल रही हैं, पूछो ना। हम लोग इतने परेशान हैं कि यहाँ कोई सुनवाई करने वाला है नहीं। सब जगह से मतलब रिपोर्ट हो चुकी है, कोई भी नहीं आता यहाँ पे, और सब पानी भरा उधर से मतलब यह छोड़।
अभी चार दिन पहले अगर आप आए होते तो सब पानी भरा था। चार दिन पहले सब पानी भरा था।
एक तस्वीर ज़रा से इधर दिखाएं मानस भाई, सामने हम देख रहे हैं कि थोड़ी सी रोड बनी है, फिर बीच में ये, हाँ, फिर ये बीच में जलकुंभी, ये क्या है?
हाँ वो वहाँ से बंद है।
जलगू में ये मतलब है अपने किसी जुगाड़ से इन्होंने मतलब कहीं से वो करके मैनेज करके बनवाया है, किसी से चेयरमैन या किसी से बनवाया हो।
अच्छा,
हाँ, और वहाँ वो ऊंचा करा दिया उन्होंने,
ऊंचा भी कराया।
करा दिया आगे पानी नहीं जा रहा।
वो उनका कोई मतलब अफसर होगा तो ये चक्कर हुआ है।
अच्छा, ये जुगाड़ वाला काम चल रहा है।
जुगाड़ वाला काम हुआ है।
हाँ सर, मैं यही जानना चाह रहा हूँ कि वहाँ थोड़ा सा रोड बनाया गया, फिर उसके बाद ये पूरा जलकुंभी भी है।
ये रो, ये खंड छोड़ दिया, ये रोड पूरी है, इसको छोड़ दिया।
हाँ, तो क्या आप लोग वोट नहीं देते हैं या आप लोग यहाँ के नागरिक नहीं हैं?
वो वोट कभी नागरिक हैं, वोट भी देते हैं यहाँ उतने।
हाँ, ये सुविधा उतने ही लोगों को दी है, इसलिए मैंने ये सवाल पूछा।
हाँ, यही उन लोगों को ही सुविधा दी, बाकी यहाँ किसी को सुविधा नहीं है। बहुत परेशानी है, यहाँ सब पानी भरा रहेगा, बीमारी सब बीमार है यहाँ, ऐसा कोई घर
हाँ, हम्म, तो बीमारियाँ भी खूब फैलती होंगी।
हर समय इलाज ही चलता रहता बच्चों का।
नहीं जिसमें कोई बीमार नहीं है।
हाँ,
बहुत समस्या है सर यहाँ पे।
अच्छा, लग, क्योंकि लगातार Swach Bharat की बात होती है, Lucknow को स्मार्ट सिटी बताया जाता है।
सर यहाँ पे स्मार्ट सिटी क्या सर, वहाँ तक उस रोड तक पानी भरा था, अभी आज भी भरा हुआ है, आप देखो चल के वहाँ पे।
हाँ, हम्म,
कोई यहाँ देखने नहीं आता, कई जगह शिकायत की गई तब भी नहीं।
यहाँ सन सत्तासी से नगर निगम है।
हाँ, सन, अच्छा, सन
हम सत्ता से नगर निगम।
और
सतासी से, सन
हाँ,
यहाँ टैक्स भी पड़ता है,
जी,
आओ टैक्स मकान का,
मकानों का टैक्स दे रहे हैं, फिर भी रोड नहीं बनी आठ साल से यहाँ पे।
हाँ, हम्म, अच्छा, इधर कुछ आ, महिलाएं भी हैं, उनसे भी बात कर लेते हैं।
आओ मकान का टैक्स दे रहे हैं।
टैक्स पाँच साल से हम टैक्स भरते हैं, टैक्स दे रहे हैं पाँच साल से हम, कोई सुविधाएं मिलती नहीं।
आ, मैडम, वोट दे रही हैं, टैक्स दे रही हैं और उसके बाद भी सुविधाएं नहीं मिल रही हैं।
पूरे घर के पानी भरा आसपास, वहाँ देखो पानी भरा है, पीछे भी दीवारें कमरे बैठ गए हैं, कोई वही सुनवाई नहीं होती।
हाँ,
पाँच साल हो गए टैक्स भरते हुए और कोई आता ही नहीं सुनने।
हम्म,
कितनी एप्लीकेशन कितनी बार शिकायत करते, पंकज पटेल से भी कहे हैं, उसको कोई सुनता ही नहीं है।
हम्म, हम्म, हम्म,
हाँ बनवा देंगे, हाँ सही करवा देंगे। नाला इधर से तीन साल पहले नाला था नहीं, हम लोग का आठ साल हो गए मकान बने, कोई नाला नूला नहीं था, तो अब तीन साल हो गए नाला बने।
हाँ, हम्म, अब ये नाले के काम को भी अधूरा छोड़ दिया है।
अब अधूरा छोड़ दिया, ये प्लाटिंग के कोई लफड़ा हुआ है तो इसलिए अधूरा छोड़ दिया।
हाँ,
नाला पास हो या तब हम लोगों के हल हो,
हम्म,
बगैर नक्शे से नाला बना है।
और नाला नहीं बनेगा तो हम लोग कहाँ जाएंगे? गरीब आदमी के इतने कहाँ बसेंगे जाके? एक बार ज़मीन खरीदना मुश्किल, बनाना मुश्किल, कहाँ से कहाँ को जाएंगे हैं?
हम्म, हम्म, तस्वीर हम आपको एक बार फिर से दिखाना चाहेंगे। इधर आइए मानस भाई, कि ये देखिए, ये एक नाला है, जो ये नाला सीधे चलता हुआ आ रहा है, पूरा पटा हुआ है। नाले के लिए मानसून मानसून शुरू होने से पहले हर साल नगर निगम के द्वारा नालों की सफाई के लिए बजट जारी किया जाता है और सख्ती से जिम्मेदारों को, अधिकारियों को, अपर नगर आयुक्त, नगर आयुक्त के द्वारा ये आदेश दिया जाता है कि मानसून से पहले नालों की सफाई हो जाए ताकि आम जनता को दिक्कत ना हो। अब आम जनता की स्थिति का अंदाज़ा लगा लीजिए, यहाँ इतना बदबूदार पानी आ रहा है, दुर्गंध आ रहा है कि लोगों को यहाँ पे रहना दूभर है। ये जुगाड़ से लोग यहाँ पे रह रहे हैं। ये देखिए, ये नाला है बीच में, ये इन्होंने अपना लोहे का पटरा रख दिया है ताकि नाले को क्रॉस कर सकें। आगे हम ये आपको तस्वीर दिखा रहे हैं, ये वही नाला है जो कई गांव से होकर गुजरता है और उसके बाद ये जोन छः में आ रहा है, ऐसा क्षेत्रवासियों का कहना है, जिसके कारण यहाँ पर चारों तरफ जल भराव ही रहता है। और सबसे बड़ी बात यहाँ पे लोगों ने बताई कि इस नाले को यहाँ से शुरू तो किया गया, आगे थोड़ा सा मेरा हमारी दाहिनी ओर तस्वीर दिखाइए ज़रा मानस भाई, ये आगे जाके नाला छूट गया। अब इस नाले के काम को क्षेत्रवासियों का कहना है कि नगर निगम के द्वारा पूरा नहीं किया गया। अगर यदि इस नाले के काम को पूरा कर दिया गया होता और आगे जो यहाँ का यहाँ पे कुलिया है तो वहाँ पर जाके ये नाला मिलता तो शायद ये जो जलभराव है इसकी स्थिति पैदा ना होती। अब देखने वाली बात ये काफ़ी अहम होगी कि आखिर कब नगर निगम जागता है और कब इस नाले की सफाई होकर इसका काम पूरा होगा, ताकि क्षेत्रवासी यहाँ पे तमाम परेशानियों से बच सके, बीमारियों से बच सकें। राजधानी Lucknow जो कि स्मार्ट सिटी कहा जा रहा है, Swach Bharat अभियान चलाया जा रहा है, मगर उसके बाद भी Swach Bharat अभियान और स्मार्ट सिटी की हम आपको वो तस्वीर दिखा रहे हैं जो Swach Bharat अभियान और स्मार्ट सिटी के नाम पर पलीता नकाती हुई नजर आ रही है। वीडियो जर्नलिस्ट मानस मल्होत्रा के साथ Faridul Hasan, hashtag Bharat news, Lucknow.